ये कहानी अलादिन नाम के एक राजा की उपर आधारित है जो दिमाग से पूरी तरह पैदल होता है अब पूरी तरह बेवकूफ होने की वज़े से वो उपने देश में क्या-क्या कर नामे करता है ये हम आज की इस explanation में देखने वाले हैं आज मैं जिस फिल्म को explain करने वाला ह उसका नाम है दा डिक्टेटर और ये फिल्म 2012 में रिलीज हुई थी मूवी की शुरुवात में हमें कालपनिक देश वाडिया दिखाये जाता है वाडिया में बच्चे का जनम होता है जिसका नम अलादिन रखा जाता है अलादिन के जनम के बाद से ही उसकी मा को मार दिया जाता है और इसके कुछ सालों बादी उसके बाप की भी हत्या कर दी जाती है और अब सिर्फ साथ साल की उम्र में अलादिन वाडिया का राजा बन जाता है इसके बाद सीन यहीं कट होता है और हम कुछ साल बात का सीन देखते हैं जहां अलादिन अब बड़ा हो चुका है अल अलादिन उसे गोली मार देता है और खुद वो गेम जीत जाता है और इसी तरह वो अलम्पिक में 14 गोल मैडल जीत जाता है इसके बाद अलादिन अपने महल के बाहर आता है और अपनी प्रजा को बोलता है कि जल्दी ही पूरी दुनिया हमारे आगे घुटने टेकेगी हम जल अंदर जाते हैं और वहाँ अलादिन देखता है कि उसकी मिसाल बहुत ही छोटी बनी है अब यह देखकर अलादिन को बहुत गुसा आ जाता है और वो अपने साइंटिस नदाल को बुलाने के लिए बोलता है पर इस पर बाकी के साइंटिस उसे बताते हैं कि जब आप पिजएंट में आती है और एक साइंटिस अलादिन को बोलता है कि शायद आप ये बात भूल गए थे पर इस पर अलादिन हसते वे उसे बोलता है कि मैं भूला नहीं था और फिर वो उस साइंटिस को भी मरवा देता है इसके बाद अलादिन वापस अपने महल में आ जाता ह जहां पर उसकी security में सिर्फ लड़किया होती हैं दरसल अलादिन अपनी security के ले सिर्फ लड़किया ही रखता है ताकि बाद में वो उन्हें बजा सके फिर जब अलादिन अपनी कार से बाहर निकलता है तब ही वहाँ एक आदमी आकर उसे गोली मार देता है पर बाद में हमें पता चलता है कि ये आदमी अलादिन नहीं बल्कि उसका डुब्लिकेट था दरसल अलादिन हमेशा ही अपने साथ एक डुब्लिकेट रखता है ताकि जब भी उस पर हमला हो तो हमेशा उसका डुब्लिकेट ही मारा जाए अलादिन दिमाग से इतना चूतिया होता है कि वो अपनी डुब्लिकेट की लाश को उठने के लिए बोलता है और फिर जब वो लाश नहीं उठती तो अलादिन अपने अंकल को इशारा करता है कि इसे भी मरवा दो फिर अलादिन के वहां से जाते ही उसके चाचा तामीर किसी को फोन करते हैं और उसे बोलते हैं कि अलादिन इस बार भी बच गया और अब हमें उसके जैसे दिखने वाले किसी और को ढूणना होगा जो हमारा काम कर सके अब ये देखकर हम व्यूवर्स को पता चल जाता है कि अलादिन को उसके चाचा तामीर ही मरवाना चाते हैं ताकि वाडिया की पूरी सत्ता उनके हातों में आ सके इसके बाद ये लोग अलादिन के हमशकल को ढूड़ना शुरू करते हैं और उन्हें एक आदमी मिल भी जाता है जो बिल्कुल अलादिन की तरह दिखता था पर ये आदमी भी अलादिन की तरह ही दिमाग से पैदल होता है दूसी तरह हम अलादिन को देखते हैं जो एक हॉलिवूड अक्टरिस मेगन फॉक्स के साथ पलंग तोड़ रहा होता है और पलंग तोड़ने के बाद वो उसके साथ एक फोटो घिचवाता है और वो उस फोटो को अपनी दिवार पर चिपका देता है उसी दिवार पर हम और भी कई सरी लड़कियों की फोटो देखते हैं जिनके साथ अलादिन अब तक पलंग तोड़ चुका है फिर अगले दिन जब अलादिन वीडियो गेम खेल रहा होता है तब ही वहाँ पर उसके चाचा तामीर आते हैं और उसे बोलते हैं कि तुम्हें अमेरिका जाकर अपने परमाणू हतियार बनाने के बारे में उन्हें सफाई देनी होगी और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो वो लोग अपनी फोच को यहाँ बेचकर वाडिया पर कबजा कर लेंगे अब यह सुनकर अलादिन डिसाइड करता है कि वो अमेरिका जाएगा फिर अलादिन अमेरिका आ जाता है और अमेरिका के लोग सड़कों पर उसके खिलाफ नारे लगाते हैं दरसल अमेरिका की लोग चाते थे कि वाडिया में डेमोक्रेसी हो और कोई भी बेवकूफ और पागल राजा उन पर अत्याचारना करे। इसके बद अलादिन अपने सिक्यूरिटी हेड से मिलते है जिसका नम क्लीटोन होता है और वो अलादिन को बिल्कुल भी पसंद निकरता था। उसको रसीयों से आजात कर लेता है और वहाँ से भाग जाता है। अब अलादिन की दाड़ी कट जाने की वजए से कोई भी उसे पैचान नहीं सकता था। फिर अगले दिन अलादिन उसी जगे जाता है जहां पर उसे भाशन देना था। तबी वो वाँ पर देखता है कि उसका हमशकल उसके चाचा तामीर के साथ वहाँ पर भाशन देने के लिए जा रहा है और अब अलादिन ये सब देखकर समझ जाता है कि ये सारा खेल उसके चाचा तामीर का है अब अलादिन को बहुत ज़दा गुसा आजाता है और वो रेलिंग तोड़ कर अंदर जाने की कोशिश करता है पर तभी सिक्यूरिटी उस पर हमला कर देती है और वो नीचे गिर जाता है तभी वापर जोई नाम की एक लड़की आती है और वो उसे स्कूटी पर बिठा कर व वहां से चला जाता है अब अलादिन सडकों पर भटक रहा होता है और तभी वहां उसे नदाल दिखता है जिसे उसने कई सालों पहले मरवा दिया था अलादिन नदाल को जिंदा देखकर हैरान हो जाता है और वो उसका पीछा करने लगता है पीछा करते वे अलादिन एक ब मरा नहीं था और वो सब भाग कर अमेरिका आ गए थे इसके बाद वो सभी अलादिन को पकड़ लेते हैं और उसे मारने की कोशिश करते हैं वो अलादिन को टपकाने ही वाले होते हैं कि तभी महाँ पर नदाल आ जाता है और उन सभी को बोलता है कि ये मेरा कजन है दरसल यहा पर क्या कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि उसके चाचा तामीर ने उसे धोका दिया और वो वाडिया पर कबजा करना चाते हैं फिर अलादिन नदाल को बोलता है कि तुम्हें मेरी हेल्प करनी होगी जिस पर नदाल मान तो जाता है पर वो उसे बोलता है कि मुझे मेरी क्यों कर रहे हो तो अलादिन उसे बताता है कि मुझे वो लड़की बिल्कुल भी पसंद नहीं है जिसपर नदाल उसे बोलता है कि अगर तुम इस लड़की को जानते हो तो उसकी मदद से हम इस होटल में आसानी से पहुंच सकते हैं अब अलादिन ना चाते वे भी जोई की शॉप में काम करने लगता है पर वहाँ पर वो ढंक से काम करने की बज़ए सबी चीजों को बिगार देता है फिर अलादिन को नदाल का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि मैंने सारा प्लैन बना लिया है हम कैंटीन के सामान के बहाने से उस होटल में जाएंगे और वहाँ पर नकली अलादिन को हटा कर उसकी जगह असली अलादिन को ले आएंगे अब अलादिन को ये प्लैन अच्छा लगता है और इसके साथ साथ उसे धीरे धीरे जोई भी पसंद आने लगती है जिसकी वज़े से अब वो शॉप में अच्छे से काम करने लग जाता है और वो उसकी शॉप का पूरा नक्षा ही बदल देता है फिर एक दिन शॉप में एक औरत को लेबर पेन होने लगता है और उस समय इतना वक्त नहीं था कि उसे हॉस्पिटल ले जाये जा सके और फिर वो जोई को अपनी सच्चाई बता देता है अब सब कुस सच जानने के बाद जोई उससे बहुत गुसा हो जाती है और वो उसे वहां से जाने के लिए बोलती है फिर अलादिन जब सडकों पर घूम रहा होता है तो वो टीवी पर देखता है कि वाडिया के लोग उसके जाने से बहुत ज़दा खुश है और वो अपने देश में डिक्टेटरशिप नहीं चाते अब यह सब देखकर अलादिन को लगता है कि शायद उसे कोई भी पसंद नहीं करता इसलिए वो डिसाइट करता है कि वो अपनी जान देदेगा फिर वो एक पूल से कूत कर अपनी जान देने ही वाला होता है कि तब ही मपन नदाल आ जाता है और उसे समझाने लगता है अब अलादिन भी नदाल की बात को मान जाता है और वो अपने मरने का प्लैन कैंसिल कर देता है फिर अगले दिन अलादिन नदाल के साथ मिलकर बहुती मुश्किल से उस होटल के कमरे में चला जाता है और वहाँ पर वो नकली अलादिन को भगा कर खुद उसकी जगे ले लेता है इसके बाद अलादिन उस मंच पर जाता है जहां पर आज वाडिया का नया सविधान पड़ा जाना है इसी दोरान अलादिन उस पेपर को फार देता है जिसमें लिखा था कि वाडिया में अब डेमोक्रेसी चलेगी फिर अलादिन ये बोलने ही वाला होता है कि वाडिया में हमेशे डिक्टेटर्शिप चलेगी पर तभी वहाँ पर जोई आ जाती है और उसको देखते ही अलादिन अपना मन बदल देता है और वो एलान करता है कि वाडिया में अब डिक्टेटर्शिप नहीं होगी बलकि वहाँ पर सिर्फ डेमोक्रेसी होगी अब ये सुनकर सभी लोग खुश हो जाते हैं पर तभी वहाँ पर तामीर अलादिन पर गोली चला देता है अब वो गोली अलादिन को लगने ही वाली होती है पर तभी वहाँ पर उसका हमशकल आ जाता है और वो गोली उसको लग जाती है इसके बद अलादिन जोई को भी अपने साथ वाडिया ले जाता है और उसके साथ शादी कर लेता है शादी के दुरन जोई उसे बताती है कि वो एक जोईश है जिसको सुनकर अलादिन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है